नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में khelo Jharkhand pratiyogita आज से 2600 प्रतिभागी लेंगे हिस्सा। राज्य स्तरीय khelo Jharkhand pratiyogita आज यानी 15 दिसंबर से शुरू होगी। प्रतियोगिता दो चरण में होगी। प्रथम चरण की प्रतियोगिता 15 से 17 दिसंबर तक, वहीं दूसरे चरण की प्रतियोगिता 19 से 21 दिसंबर तक होगी। बता दें, प्रथम चरण की प्रतियोगिता में एथलेटिक, कराटे, हॉकी, कुश्ती का आयोजन किया गया है। प्रतियोगिता खेल गांव स्थित अलग अलग स्टेडियम में होगी। प्रतियोगिता का उद्घाटन शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो करेंगे। इसमें राज्य भर के 2600 प्रतिभागी भाग लेंगे। जिला स्तर पर सफल प्रतिभागी राज्य स्तरीय khelo Jharkhand pratiyogita में शामिल होंगे। प्रतियोगिता के आयोजन को लेकर 10 अलग अलग कमेटी गठित की गई है। प्रतियोगिता का समापन 21 दिसंबर को होगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार विद्यार्थियों को पुरस्कृत करेंगे। दूसरे चरण में तीरंदाजी, कबड्डी, वॉलीबॉल व फुटबॉल का आयोजन किया जाएगा। शिक्षा मंत्री को धमकी, उन्नीस सौ बत्तीस खतियान पर बात की तो जाएगी जान। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को जान से मारने की धमकी दी गई है। उनके बोकारो स्थित आवास पर बुधवार को स्पीड पोस्ट से एक पत्र भेजा गया है, जिसमें उन्हें धमकी दी गई है। पत्र भेजने वाले व्यक्ति ने इंटर व डिग्री कॉलेजों का अनुदान बढ़ाने एवं उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान संबंधी बात नहीं करने की धमकी दी है। पत्र में कहा गया है कि उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश के लोग कॉलेजों में काम करते हैं, कॉलेजों का अनुदान बढ़ाया जाए। पत्र में राज्य के कुछ डिग्री कॉलेजों का नाम भी लिखा गया है। पत्र में शिबू सोरेन व सीएम हेमंत सोरेन के नाम का भी उल्लेख किया गया है। पत्र लिखने वाले ने मुख्यमंत्री व शिक्षा मंत्री मुर्दाबाद लिखा है। शिक्षा मंत्री के आवास पर यह पत्र पिछले दो दिनों से आ रहा है। तीन पत्रों का यह पत्र अलग अलग दिन आया है। जामताड़ा में आपस में भिड़े कांग्रेसी, प्रदेश अध्यक्ष के साथ धक्का मुक्की। जामताड़ा में कांग्रेस पार्टी के अंदर की गुटबाजी और वर्चस्व की लड़ाई बुधवार को सुभाष चौक पर भारत जोड़ो यात्रा कार्यक्रम के दौरान खुलकर सामने आ गई है। गौरतलब है कि यहां कांग्रेस के कार्यकर्ता आपस में भिड़ गए। हालात यहां तक बिगड़े कि प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के साथ भी धक्का मुक्की की गई। दिलचस्प यह है कि ये घटना पार्टी की अनुशासन समिति की बैठक के एक दिन बाद ही हुई। बैठक में शीर्ष नेताओं ने कहा था कि अनुशासनहीनता किसी भी हाल में बर्दाश्त नहीं की जाएगी। विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी के समर्थकों और नवगठित जिला कांग्रेस कमेटी के कार्यकर्ता आपस में भिड़ गए। दोनों गुटों के बीच जमकर धक्का मुक्की हुई है। इस दौरान पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर भी कार्यकर्ताओं से अपनी भावनाओं को संयम में रखने की अपील कर रहे थे।
बाबूलाल ने कहा, हमारे संघर्ष से पंचायत सचिव नियुक्ति का रास्ता साफ। Jharkhand में पंचायत सचिव नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार को निर्देश दिया है कि राज्य स्तरीय मेरिट लिस्ट तैयार कर पंचायत सचिव अभ्यर्थियों की नियुक्ति करे। पंचायत सचिव नियुक्ति पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद बीजेपी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने पंचायत सचिव अभ्यर्थियों को बधाई दी। उन्होंने कहा है कि हमारे संघर्ष और आपकी मेहनत की जीत हुई है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने राज्य स्तरीय मेरिट लिस्ट बनाने का निर्देश दिया है। गौरतलब है कि पंचायत सचिव नियुक्ति परीक्षा का आयोजन 2016 की नियोजन नीति के आधार पर किया गया था। उस समय बाबूलाल मरांडी Jharkhand विकास मोर्चा में हुआ करते थे, बाद में बीजेपी में आए हैं। Jharkhand के सैंतालीस हाई स्कूलों को मिलेगी अस्थायी प्रस्वीकृति। Jharkhand के सैंतालीस हाई स्कूल और इंटर कॉलेजों को अस्थायी प्रस्वीकृति मिलेगा। यह संस्थान पलामू, बोकारो, हजारीबाग, Ranchi, चतरा, धनबाद, गिरिडीह, dumka, पाकुड़, रामगढ़ और पूर्वी सिंहभूम में स्थित हैं। इन संस्थानों को प्रस्वीकृति के लिए Jharkhand एकेडमिक काउंसिल, स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग को प्रस्ताव भेजा था। इस पर शिक्षा विभाग ने संबंधित जिलों से इन संस्थानों में नामांकित छात्र छात्राओं की संख्या मांगी है। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय के अवर सचिव विश्वनाथ झा ने संबंधित जिलों के डीईओ को पत्र लिखकर सूचना मांगी है कि प्रस्तावित हाई स्कूल में वर्तमान में नामांकित छात्र छात्राओं की संख्या कितनी है। Jharkhand में बढ़ेगी ठंड, न्यूनतम तापमान में गिरावट। Jharkhand में पिछले कुछ दिनों से लोगों को ठंड से राहत मिल रही थी, लेकिन गुरुवार की शाम से फिर Ranchi सहित Jharkhand में ठंड बढ़ेगी। Ranchi मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार अगले चार से पाँच दिनों तक आसमान साफ रहेगा, जिससे न्यूनतम तापमान में गिरावट दर्ज किया जाएगा। इससे शाम होते लोगों को अधिक ठंड महसूस होगा। बता दें, पिछले 24 घंटे में अधिकतम तापमान चाईबासा का रिकॉर्ड किया गया, जहां सामान्य से 7.9 डिग्री सेल्सियस अधिक था। वहीं न्यूनतम तापमान रामगढ़ में रिकॉर्ड किया गया, जहां 11.4 डिग्री सेल्सियस था। इसके साथ ही Ranchi का अधिकतम तापमान 28.2 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 14.4 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। पलामू में हाथियों के झुंड ने दो लोगों की जान ली। Jharkhand के पलामू जिले में हाथियों के झुंड ने दो लोगों की जान ले ली है। बता दें, पलामू जिले के हुसैनाबाद में दोनों लोगों की घटनाएं अलग अलग स्थान पर हुई है। हाथी करीब दस की संख्या में बनियाडीह बराही पंचायत के किशुनपुरा गांव पहुंचे, जहां हाथियों के झुंड ने सिंचाई कर रहे किसान वंशी महतो को पटक कर मार डाला। इसके बाद हाथियों का झुंड नगर पंचायत क्षेत्र पहुंचा, जहां उन्होंने दूसरे व्यक्ति की जान ले ली। मृतक की पहचान वार्ड नंबर चौदह के रविदास मोहल्ला निवासी मनोज राम के तौर पर की गई है। केंद्रीय विश्वविद्यालय Jharkhand में 43 पदों पर भर्ती। केंद्रीय विश्वविद्यालय Jharkhand में 43 शिक्षकों की नियुक्ति के लिए 13 जनवरी 2023 तक ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। इसमें प्रोफेसर के 10, एसोसिएट प्रोफेसर के 18 पद और असिस्टेंट प्रोफेसर के 15 पद शामिल हैं। आवेदन करने के लिए विश्वविद्यालय ने लिंक खोल दिया है। ये नियुक्ति कुल उन्नीस विषयों के लिए की जा रही है। इसमें कई बैकलॉग वैकेंसी भी हैं। प्रोफेसर के लिए एकेडमिक लेवल चौदह, एसोसिएट प्रोफेसर के लिए एकेडमिक लेवल तेरह एवं असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एकेडमिक लेवल दस होना चाहिए। एसोसिएट प्रोफेसर व प्रोफेसर के लिए पीएचडी डिग्री अनिवार्य है।
JSSC PGT एडमिट कार्ड जारी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा Jharkhand एसएससी पीजीटी टीचर 2022 के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। जो विद्यार्थी Jharkhand स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की पीजीटी परीक्षा के लिए अप्लाई किए थे, वे अब आधिकारिक वेबसाइट J S S C dot N I C dot in से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। बता दें कि परीक्षा ऑनलाइन सीबीटी मोड के रूप में आयोजित की जाएगी। यह परीक्षा इक्कीस दिसंबर 2022 से 3 जनवरी 2023 तक Ranchi, पूर्वी सिंहभूम, धनबाद, बोकारो, देवघर और पलामू में आयोजित की जाएगी। बोकारो के वेदांता इलेक्ट्रो स्टील प्लांट में ट्रांसफार्मर फटने से चार मजदूर घायल। बोकारो के वेदांता इलेक्ट्रो स्टील प्लांट में हादसा हुआ है। इस हादसे में कुल चार मजदूर घायल हो गए हैं, जिसमें एक की हालत गंभीर बनी हुई है। सभी घायलों को बोकारो जनरल अस्पताल में भर्ती कराया गया है। सभी मजदूर पश्चिम बंगाल के बताए जा रहे हैं। प्लांट के भीतर एमआरएस विभाग में यह घटना हुई है। ट्रांसफार्मर में ब्लास्ट होने से हादसे की बात कही जा रही है। चास अनुमंडल पदाधिकारी दिलीप प्रताप सिंह शेखावत ने हादसा होने की बात की पुष्टि की है। अपराधियों ने धनबाद की अम्बे माइनिंग में की फायरिंग। धनबाद जिले के बाघमारा स्थित बीसीसीएल ब्लॉक दो क्षेत्र के बेनी डी पैच में संचालित आउटसोर्सिंग कंपनी अम्बे माइनिंग में बुधवार की रात साढ़े ग्यारह बजे डीजल चोरी करने की मंशा से पाँच से छः की संख्या में आए अपराधियों ने जमकर तांडव मचाया। फायरिंग करने के साथ ही माइंस के ग्रीन पैलेस में खड़े चौदह अंठानवे नंबर के पानी टैंकर को क्षतिग्रस्त कर दिया। टैंकर चालक के साथ अपराधियों ने मारपीट भी की है। विरोध करने पर अपराधियों ने गाड़ी में आग लगा दी। हालाँकि मौके पर मौजूद सुरक्षा कर्मियों एवं ऑपरेटरों के जुटने से अपराधी भाग खड़े हुए। गढ़वा में तेंदुए ने पाँच साल के बच्चे को मार डाला। Jharkhand के गढ़वा जिले के भंडरिया से हृदय विदारक घटना सामने आई है। गांव की दुकान से शाम को बिस्कुट लेने गए पाँच साल के बच्चे पर तेंदुए ने हमला कर दिया और उससे मार डाला। इतना ही नहीं, उसके शव के आधा हिस्से को खा गया। इस हादसे के बाद गांव में सनसनी फैल गई है। दहशत के बीच अधिकारी मौके पर पहुंचे और पूरे मामले की जानकारी ली। बता दें, गढ़वा जिले के रमकंडा से सटे भंडारिया थाना क्षेत्र के रोदो गांव में बुधवार की देर शाम तेंदुए ने एक पाँच वर्षीय बच्चे पर हमला किया और उसे मार डाला। बच्चे की काफ़ी खोजबीन की गई, लेकिन उसकी कोई जानकारी नहीं मिल पा रही थी। गुरुवार की सुबह बच्चे का कपड़ा व शव मिला। घटना की जानकारी मिलने के बाद वन विभाग, पुलिस प्रशासन व अंचल अधिकारी घटनास्थल पर पहुंचे और मामले की जानकारी ली। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.